पांच चीजें जो आप बताएं सरकार को, क्योंकि अर्थव्यवस्था को लेकर चिंता है, करंट जो फिस्कल है उसमें जी डी पी घट रही।
इसीलिए मैंने बोला मुद्दा सी ए ए का nrc का है नहीं, मुद्दा यह है कि देश समृद्ध कैसे बने, प्रगतिशील कैसे हो, देश की इकोनॉमी में कैसे सुधार हो, देश आगे बढ़ेगा और इकोनॉमी से देश ताकतवर बनता है। तो सबसे पहली चीज तो ये कि देश को सभी दिशाओं से आत्मनिर्भर बनाने के लिए कि आने वाले पांच दस पंद्रह सालों का एक रोड मैप तैयार होना चाहिए कि खाड़ी देशों पर हमारी ऊर्जा की निर्भरता, चाहे वो गैस है, डीजल है, पेट्रोल है, वो कब खत्म होगी।
हम्म हम्म
हम अपने देश के अंदर गैस, डीजल, पेट्रोल की कोई कमी नहीं, उसके ठीक से हम दोहन नहीं कर पा रहे हैं। कोयला की का ठीक से हम दोहन नहीं कर पा रहे, उसमें घोटाले हो जाते हैं, कई तरह के बीच में एजेंसियां हैं, चाहे वो सरकारी हैं चाहे गैर सरकारी हैं, बहुत तरह की दिक्कतें हैं। दूसरा, अब गैस, डीजल, पेट्रोल के साथ साथ खाने का जो तेल है वो भी डेढ़ से दो लाख करोड़ का बाहर से आ रहा है, और उसमें भी मलेशिया, इंडोनेशिया सबसे ज्यादा आता है, उसके बाद कुछ अमेरिकन देशों से भी आता है। मलेशिया का प्रधानमंत्री भारत को का, का, का क्रिटिसिज्म करता है, वो वो तीन सौ सत्तर के खिलाफ बोलता है, वो सी ए ए के खिलाफ बोलता है, भारत के खिलाफ बोलता है। तो वहां उस देश के ऊपर हमारी निर्भरता ठीक नहीं है। हमें ऐसा प्रयास करना चाहिए कि अपने देश में, चाहे वो पाम है, चाहे वो सन है, चाहे वो सोया है, जितने भी एडिबल ऑयल्स हैं उसमें हमारा देश आत्मनिर्भर बने। इसमें मैक्सिमम पांच साल लगेंगे मैक्सिमम, और कम से कम देश का दो लाख करोड़ सालाना बचेगा, दो लाख करोड़।
हम्म
इसी तरह से जो सामान चाइना से आता है, करीब पंद्रह से बीस लाख करोड़ का सामान चाइना से आता है प्रति वर्ष।
हम्म
हम चाइना के ऊपर क्यों निर्भर है?
तो आप तो ये पांच साल से बोल रहे हैं सर, कोई कोई नहीं सरकार में सुन रहा है आपकी।
यूरोप से लेकर के, अभी तो आप कह रहे थे मोदी जी आपकी सुनते हैं, मैं ये कह रहा हूं, मैं तो इस पक्ष का हूं, करीब पचास लाख करोड़ रुपए की अर्थव्यवस्था पर चीन का, यूरोप का, अमेरिका का, मलेशिया का, इंडोनेशिया का, अलग अलग देशों का कब्जा है। मैं चाहता हूं मेरे देश का ये हर साल पच्चीस तीस पचास लाख करोड़ रुपए ऐसे पानी की तरह बह रहा है, ये रुक जाए तो हमारा देश आने वाले दस पंद्रह सालों में अमेरिका से, जापान से, चीन से भी ज्यादा ताकतवर हो जाएगा। ये हमारे देश का पोटेंशियल।
चलिए ठीक है, कौन कौन सवाल पूछना चाहता है? जल्दी से एक दो सवाल लेंगे। आपका हो गया है, आप आइए जल्दी से।
मेरा सवाल यह है कि देश की आर्थिक हालत आज के दौर में बहुत ख़राब है, उसका कहीं ना कहीं असर आपकी इंडस्ट्री पर भी पड़ेगा, लेकिन जब उसका असर पड़ेगा तो बेरोजगार और मतलब बेरोजगारी और फैलेगी। उसके बाद क्या आप हम लोग हम जैसे बेरोजगारों को रोजगार दे पाएंगे?
स्वामी जी रोजगार मांग रहा है आपसे सीधे सीधे।
भैया मैंने मैंने करीब दो लाख लोगों को रोजगार दिया आज, पतंजलि, रुचि सोया का दोनों का देखो तो करीब दो तीन लाख किसानों को सीधा फायदा दिया है। आगे मेरा सपना है आने वाले पांच सालों में कम से कम पांच लाख लोगों को रोजगार देना, पांच करीब बीस पच्चीस लाख से ज्यादा किसानों को डायरेक्ट अपने साथ में जोड़ना। तो लाखों को रोजगार दिया है, लाखों को देने की योजना है और करीब बीस पच्चीस करोड़ घरों तक, बीस पच्चीस करोड़ लोगों तक, उपभोक्ताओं तक पतंजलि के नेचुरल प्रोडक्ट्स विदेशी कंपनियों से सस्ते सौ प्रतिशत प्योर देते हैं।
हाँ, हम्म हम्म
हमसे जो बन पाया हमने सेवा की। मैं तो एक अनपढ़ माँ बाप के घर में किसान परिवार में पैदा किया।
मैं वही सोच रही थी कि स्वामी जी ने अभी तक पतंजलि का नाम नहीं लिया।
अच्छा बताओ, पतंजलि का का नाम लेके या काम करके हमने देश के लिए कंट्रीब्यूट किया है। देश का पैसा, आप ही से पूछता हूं, देश में रहना चाहिए कि विदेश में जाना चाहिए भाई? तो ये कोका कोला वालों ने, पेप्सी वालों ने, यूनिलीवर वालों ने देश में कोई चैरिटी का काम किया है क्या? अरे आज हमने हेल्थ में, एजुकेशन में, रिसर्च में, गो सेवा में, एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्री में, इस देश में काम किया ना। आखिर ये हमारे फुफ्फे लगते हैं, रिश्तेदार लगते हैं, उनके छोरी ब्याह रखे हमने है? ये जो अमेरिका वाले लूट करके लेके जाते हैं, चीन वाले लूट करके लेके जाते हैं, उस चीन वाले जो उस पैसे को पाकिस्तान को देते हैं, पाकिस्तान वाले वहां आतंकवादी तैयार करते हैं, वो उससे गोली खरीद करके हमारे सेनाओं के सीने में दागते हैं। ये ये क्या देशभक्ति है क्या?
नहीं, आपकी ये बात सही है, लेकिन ए, एक सजेशन जो आप पहले हर सरकार को देते थे, काला धन। स्वामी जी आजकल काला धन भूल गए हैं, विदेशों से आने वाला काला धन, उन सब पे ताला लग गया है।
काला धन का काम हमने मोदी जी पर छोड़ रखा और काले मन को ठीक करने का काम स्वामी रामदेव कर रहा है।
कुछ बताया मोदी जी ने कब तक, क्या कुछ बताया उन्होंने?
अरे आपने पांच चीजें पहले पूछी थी, वो तो पूरी होने दो। तो एक, देश को एग्रीकल्चर में बहुत बहुत ज्यादा, अच्छा मोदी जी ने देश का क्या बिगाड़ लिया कि आपकी भैंस खोल ली मोदी ने।
बड़े उदार हैं आप मोदी जी को लेकर।
बात यह है मोदी ने मोदी मो,
मतलब मैं काला धन पे पूछूं तो आप मुझसे ही पूछेंगे कि आपकी भैंस खोल दी, आप ही काला धन काला धन करते थे।
मो ये बताओ मोदी जी ने देश का क्या बुरा किया है?
हाँ हाँ,
आप एक बात बता दो, मैं आज से मोदी जी का विरोध करना शुरू कर दूंगा।
चलिए ठीक है, एक सवाल नहीं हो पाएगा, लेकिन लेकिन ये लड़का बहुत देर से आपके आने की तैयारी में था और ये यहाँ पर एक्सरसाइज कर रहा था, तो उसके साथ जल्दी से आ जाइए आप यहाँ पे स्टेज पे, जल्दी आइए, जल्दी आइए, जल्दी से, जल्दी आइए, जल्दी आइए, जल्दी करिए, शुरू करिए, जल्दी जल्दी।
नमस्ते, क्या नाम है? विपिन। आसन भी करता है? कर कर कर। डांस भी करता है? अच्छा लड़का है भाई। मयूरासन भी करता है।
हाँ,